नमस्कार, capital TV uttar pradesh में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। आज बात उन चार नेता, अपराधी, आतंकी और जिहादी की करेंगे जो आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसा है। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, पूरी डिटेल में इनका कच्चा चिट्ठा खोलूंगी। तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यूह के चक्र में आ गए हैं। वो है Mukhtar Ansari. दूसरी खबर में बात Love jihad की, तीसरी खबर में बात Akhilesh Yadav की, चौथी खबर में बात हज यात्रियों की। सबसे पहले बात Mukhtar Ansari की। कल तक खुद को माफिया और डॉन कहलवाने में गर्व महसूस करने वाला और आज दो दो मुकदमों में सजा याफ्ता मुजरिम बनकर जेल की सलाखों में बंद Mukhtar Ansari को बड़ा झटका लगा है। यूपी पुलिस ने इसके खास गुर्गे समझे जाने वाले और लंबे समय से ED के हाथ नहीं आ रहे Ganesh Dutt Mishra को घेर कर प्रवर्तन निदेशालय टीम के हवाले कर दिया है। यूं तो समाज की नजरों में पेशे से खुद को रियल एस्टेट कारोबारी बताता है, मगर कानून की नजर में इसका चाल चलन और सोहबत सही नहीं है। ये लंबे समय से मुख्तार से जुड़ा बताया जा रहा था। यूपी पुलिस और ED के पास मौजूद जानकारी के मुताबिक तो Ganesh Dutt Mishra मुख्तार का रियल एस्टेट का पूरा कारोबार संभाल रहा था। उसे गाजीपुर पुलिस ने उसके चंदन नगर के घर से हिरासत में ले लिया था। उसके बाद उसे लखनऊ के ED के कार्यालय में पहले से मौजूद टीम के हवाले कर दिया गया। यहाँ बताना जरूरी है कि ये वही मुख्तार का right hand और बदनाम नाम है जिसकी कुछ समय पहले ही 20 करोड़ की प्रॉपर्टी जब्त मऊ और गाजीपुर में की जा चुकी है। इसके बाद भी इसकी संदिग्ध गतिविधियां थमने का नाम नहीं ले रही थी। Ganesh Dutt का ED के फंदे में जा घिरना मुख्तार के लिए नींद उड़ा देने वाली बात है, क्योंकि मुख्तार के तमाम काले कारनामों से अर्जित अवैध प्रॉपर्टीज, ब्लैक मनी की कुंडली इसी Ganesh Dutt के कब्जे में बताई मानी जाती है। राज्य पुलिस महानिदेशालय सूत्रों के मुताबिक Ganesh Dutt Mishra पुलिस का मुजरिम नहीं था। इसकी तलाश लंबे समय से ED को थी। ED ने इसे कई बार नोटिस भी जारी किए थे। इसके बाद भी मगर जब ये पेश नहीं हुआ तो फिर इसकी पुलिस से ED ने निगरानी करानी शुरू की, इस निर्देश के साथ कि जैसे ही और जहां भी ये नजर आए पुलिस इसे पकड़कर ED के हवाले कर दे। फिलहाल इसे गाजीपुर जिला पुलिस मुख्यालय ने घर से हिरासत में लिया है। ED जानना चाहती है कि आखिर आजमगढ़, लखनऊ, वाराणसी, गाजीपुर, मऊ आदि क्षेत्रों में किन किन प्रॉपर्टीज में इसकी और मुख्तार की साझेदारी है या इसकी ही इन इलाकों में कितनी अवैध संपत्तियां हैं। यहाँ जिक्र करना जरूरी है कि जब Ganesh Dutt Mishra काबू नहीं आया तो कुछ वक्त पहले ही उसकी गाजीपुर जिला मुख्यालय के चंदन नगर कॉलोनी में बहुमंजिला इमारत को प्रशासन ने इसके खिलाफ गैंगस्टर एक्ट की जद में लेकर उसके ऊपर बुलडोजर चलाकर उसे जमींदोज कर दिया।
दूसरी खबर में बात Love jihad की। Love jihad से uttarakhand भयभीत है। उत्तरकाशी के पुरोला में कुछ दिन पहले हुए बवाल के बाद अब गढ़वाल के श्रीनगर में Love jihad का एक मामला सामने आया है। एक हिंदू लड़की की को मुजीब खान नाम के 22 साल के एक मुस्लिम शख्स बहलाकर भगाने की कोशिश के कारण लोगों में गुस्सा है। इसके विरोध में श्रीनगर के स्थानीय लोग और व्यापारी ने थाना पहुंचकर जमकर हंगामा किया। स्थानीय लोगों के साथ साथ व्यापारी और भाजपा कार्यकर्ता भी मौजूद थे। उन्होंने पुलिस को बताया कि वो आरोपी को पकड़ते इससे पहले ही वो फरार हो गए। स्थानीय लोगों ने कहा कि पहाड़ की शांत वादियों को अशांत करने की कोशिश की जा रही। उन्होंने कहा कि इस तरह की घटनाएं बर्दाश्त नहीं की जाएगी। विरोध करने वाले लोगों ने पुलिस से इस तरह की घटनाओं को अंजाम देने वाले लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की मांग की। भाजपा जिला उपाध्यक्ष लखपत सिंह भंडारी ने कहा कि एक विशेष समुदाय के लोग बड़ी संख्या में बाहर से uttarakhand पहुंच रहे हैं, लेकिन उनका सत्यापन नहीं हो रहा है। लखपत सिंह का कहना है कि ये लोग uttarakhand के शांत माहौल को अशांत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि देर हो जाए इससे पहले सत्यापन का काम शुरू कर देना चाहिए। श्रीनगर के प्रभारी निरीक्षक ने कहा कि इस सिलसिले में तहरीर मिलने के बाद तत्काल कार्रवाई की गई है। उन्होंने कहा कि शांति व्यवस्था बनी रहे और माहौल खराब ना हो, इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। इस मामले में पुलिस ने लड़की को भगाने वाले आरोपी मुजीब खान और उसके पिता को यूपी के बदायूं से गिरफ्तार कर लिया है। सूत्रों के मुताबिक दोनों पर धर्मांतरण कानून के तहत कार्रवाई की गई। इसके अलावा आरोपी शख्स के खिलाफ छेड़छाड़ का भी मामला दर्ज किया गया है। पुलिस ने मुजीब के साथ साथ उसके पिता को अदालत में पेश किया, जहां से दोनों को जेल भेज दिया गया है। आपको बता दें कि पुरोला में इस तरह का मामला सामने आया था। मामला सामने आने के बाद स्थानीय लोग सड़कों पर आ गए थे और मुस्लिम दुकानदारों को मकान दुकान खाली करने का निर्देश दे दिया था। इसके बाद इस मामले की देश भर में चर्चा हुई। तीसरी खबर में बात Akhilesh Yadav की। केंद्र सरकार के 9 साल पूरे होने पर BJP की तरफ से पूरे देश में महासंपर्क अभियान चलाकर उपलब्धियां गिनाई जा रही हैं। इसी सिलसिले में उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya ने एक विशाल जनसभा को संबोधित किया और सरकार की उपलब्धियां गिनाई। इस दौरान मंच से Keshav Prasad Maurya और केंद्रीय वित्त मंत्री Pankaj Chaudhary ने सरकारी लाभार्थियों को आवास की चाबी के साथ ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत स्वयं सहायता समूह के लाभार्थियों को चेक वितरित किए। इस मौके पर Keshav Prasad Maurya ने कहा कि 2024 के लोकसभा चुनाव में BJP 350 से ज्यादा सीटों पर जीत दर्ज करेगी। यूपी की जनता सपा, बसपा और Congress के को खाता नहीं खोलने देगी। वहीं जो महागठबंधन बना रहे हैं उनके लिए खोदा पहाड़ निकली चुईया वाला हाल होगा। साथ ही उन्होंने कहा कि Akhilesh Yadav 80 सीटों का अहंकार दिखा रहे हैं, उनका भी प्रदेश में खाता नहीं खुलेगा। Keshav Prasad Maurya ने आगे कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन 9 सालों में देश के सभी वर्गों के लिए समर्पित रहे। पीएम मोदी गरीबों को देखकर बड़े हुए हैं, इसलिए वो गरीबों का दर्द जानते और समझते हैं। उन्होंने भ्रष्टाचार रूपी कैंसर से गंभीर बीमारी को खत्म करने के लिए देश के 50 करोड़ लोगों का जनधन योजना के तहत खाता खोलने का काम किया। वहीं Congress सरकार थी तो केंद्र से जब सौ एक सौ चलता था तो सिर्फ लोगों के पास 15 रुपए पहुंचता था। पीएम मोदी ने 9 सालों में करोड़ों रुपए अलग-अलग योजनाओं में हिंदुस्तान के गरीबों को उनके खातों में धन भेजने का काम किया है। अगर सपा, बसपा और Congress की सरकार होती तो ये पैसा गरीबों तक नहीं पहुंच पाता। वहीं डिप्टी सीएम ने कहा कि 2014 में देश की जनता ने नरेंद्र मोदी को पीएम बनाने का फैसला लिया था। देश ने 282 सांसद भेजे थे और अकेले दम पर BJP ने सरकार बनाने का काम किया था। वहीं साल 2017 में प्रदेश की जनता ने 40 विधायकों से 325 विधायकों को विधानसभा में भेजने का काम किया था। इसके बाद साल 2019 में सपा, बसपा और Congress एक हो गए थे। सांपनाथ, नागनाथ, कालियानाथ के एक हो गए थे और मोदी को पीएम नहीं बनने देंगे। लेकिन इनके एक हो जाने के बाद भी 2019 में 300 से ज्यादा सीट देकर फिर से एक बार पीएम बनाया। वहीं साल 2024 में नरेंद्र मोदी को इस देश की जनता 350 से ज्यादा सीटें जिताने का काम करेंगे और एक बार फिर से देश की बागडोर उनके हाथ में होगी। मौर्य ने कहा कि हमने बोला था कि अयोध्या में भव्य राम मंदिर बनाएंगे जो बनकर तैयार हो रहा है। वहीं एक देश में एक कानून लाने का काम करने की शुरुआत हो गई है। धारा 370 हटाने की बात कही, वो भी हटा दिया। वहीं Keshav Prasad Maurya ने कहा कि ये जो Congress, सपा, बसपा और अन्य पार्टी वाले हैं, ये घबरा रहे हैं कि जब तीसरी बार चुनाव होगा तो BJP 350 के पार हो जाएगी, इसलिए विरोधी घबराए हुए हैं। 23 तारीख को नीतीश कुमार पटना में रैली कर रहे हैं, लेकिन 2024 में इनका खाता भी नहीं खुल पाएगा। वहीं Keshav Prasad Maurya ने कहा कि ये जो Congress, सपा, बसपा और अन्य पार्टी वाले हैं, ये घबरा रहे हैं कि जब तीसरी बार चुनाव होगा तो BJP 350 के पार हो जाएगी, इसलिए विरोधी घबराए हुए हैं। वहीं 23 तारीख को नीतीश कुमार पटना में रैली कर रहे हैं, लेकिन 2024 में इनका खाता भी नहीं खुल पाएगा। Akhilesh Yadav भी प्रदेश में खाता नहीं खोल पाएंगे।
चौथी खबर में बात हज यात्रियों की। यूपी के पूर्व कैबिनेट मंत्री और BJP नेता Mohsin Raza ने दावा किया है कि कुछ लोगों ने हज यात्रा के दौरान काबा में देश के BJP सरकार और आरएसएस के नाश की बद्दुआ की। मोहसिन ने ट्वीट कर कहा कि इनकी जांच कराने के बाद ऐसे लोगों के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। BJP एमएलसी ने काबा का एक वीडियो ट्वीट किया। इसमें उन्होंने सरकार से मांग करते हुए लिखा कि सरकार को इनकी नागरिकता खत्म कर देना होगा, इनकी ही मानसिकता वाले देश को में इनको भेज देना चाहिए। वहीं उन्होंने कहा, हज जैसी पवित्र यात्रा और काबा जैसे मुकद्दस स्थान पर भी देश विरोधी विदेशी ताकतों के हाथ के खिलौने ये चंद लोग जिन्होंने अपनी नकारात्मक वाली सोच का प्रदर्शन किया है, ये लोग देश की BJP सरकार और आरएसएस के नाश की बद्दुआ कर रहे हैं। Mohsin Raza ने कहा, आगे कहा कि मैं भारत सरकार से मांग करता हूं कि इन लोगों की जांच होनी चाहिए, इनके पीछे छिपे हुए लोगों और संगठनों की जांच होनी चाहिए और ऐसे लोगों और संगठनों के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। इनकी नागरिकता समाप्त करते हुए इन्हें इनकी मानसिकता वाले देश भेज देना चाहिए। वहीं BJP और आरएसएस के खिलाफ खुलेआम बद्दुआएं मांगी जा रही हैं। ये भारत के तमिल मुसलमान दिखते हैं। मैंने अपने मित्र से जब इसका ट्रांसलेशन पूछा तब पता चला कि कुछ अराजक तत्व काबा में देश विरोधी गतिविधि कर रहे हैं। ये सब लोकसभा चुनाव पर प्रभाव डालने के लिए हो रहा है। फिलहाल के लिए चक्रव्यूह में मेरे साथ इतना ही। कल फिर कौन किसके चंगुल में फंसेगा, नए मुद्दों के साथ फिर पेश होंगे। आप बने रहिए capital TV uttar pradesh के साथ। नमस्कार।